बच्चों, अब हम करेंगे एक्सरसाइज 2.3। इसके अंदर हम लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे और चेक करेंगे रिजल्ट कि हमारा जो आंसर है वो ठीक आया है या नहीं। वो हम कैसे करेंगे अब हम, हम अभी देखते हैं। सबसे पहले हमारा पहला क्वेश्चन है three x is equals to two x plus eighteen. तो सबसे पहले हम इसके अंदर x की वैल्यू निकालेंगे। X की वैल्यू निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, x की टर्म्स को हम एक साइड ले जाएंगे, चाहे आप इसको इधर ले जाओ चाहे आप इसको इधर ले जाओ, पर क्योंकि हमारे पास यहाँ पर 18 है तो हम 2x को इधर ले जाएंगे। इसके आगे प्लस का साइन है, यहाँ जाके ये माइनस हो जाएगा। Three x minus two x is equals to eighteen. तो थ्री एक्स में से टू एक्स गया, थ्री में से टू गया वन, तो x की वैल्यू हमारे पास आ गई 18। ठीक है, अब हमें चेक करना है अपना रिजल्ट। चेक कैसे करेंगे कि हमारा रिजल्ट ठीक है या नहीं? हम x की वैल्यू इस इक्वेशन में डाल देंगे और चेक करेंगे कि क्या हमारा left hand side right hand side के इक्वल है या नहीं। अगर इक्वल आ जाता है तो हमारा आंसर ठीक है, अगर इक्वल नहीं आता है तो इसका मतलब हमारा आंसर गलत है। चेक करेंगे हम अपने रिजल्ट को। Three x is equals to two x plus eighteen. X की वैल्यू आप सब्सटीट्यूट करोगे, three into eighteen is equals to two into eighteen plus eighteen. Three into eighteen is eighteen three ज़ा fifty four, two into eighteen, eighteen two ज़ा thirty six plus eighteen. Fifty four is equals to thirty six plus eighteen is also fifty four. Left hand side is equals to right hand side. Left hand side right hand side के इक्वल आ गई, तो इसका मतलब हमारा ये आंसर बिल्कुल ठीक है। ठीक है, अब हम अगला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, इसी तरह से करेंगे। अब इसके अंदर हमारे पास यहाँ पे दो कांस्टेंट वेरिएबल्स हैं, सॉरी दो कांस्टेंट्स हैं और दो वेरिएबल वैल्यूज हैं। अब आप चाहे इसको इधर ले जाओ, कांस्टेंट्स को एक साइड कर लो, राइट हैंड साइड कर लो या लेफ्ट हैंड साइड कर लो, या फिर वेरिएबल्स को लेफ्ट हैंड साइड कर लो या राइट हैंड साइड कर लो। अगर आप वेरिएबल्स को लेफ्ट हैंड साइड करोगे तो आपको कांस्टेंट्स को राइट हैंड साइड करना पड़ेगा, अगर आप कांस्टेंट्स को लेफ्ट हैंड साइड करोगे तो आपको वेरिएबल्स को राइट हैंड साइड करना पड़ेगा। कोई एक चीज़ आपको लेफ्ट या राइट रखनी पड़ेगी। तो हम कर लेते हैं वेरिएबल्स को लेफ्ट हैंड साइड रख लेते हैं और कांस्टेंट्स को राइट हैंड साइड।
अब two x minus x, two x minus one is equals to fourteen minus x. अब यहाँ पर ये माइनस है, यहाँ जाके ये प्लस हो जाएगा, यहाँ यहाँ पर ये भी माइनस है और यहाँ जाके ये भी प्लस हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, two x plus x is equals to fourteen plus one. Two x plus x is two plus one is three, three x is equal to fourteen plus one is fifteen. X is equals to, यहाँ पर ये मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ जाके ये डिवाइड हो जाएगा, fifteen divided by three, three five ज़ा फिफ्टीन। एक्स की वैल्यू हमारे पास आके आ गई फाइव। अब हमें इसके अंदर भी अपना करना है रिजल्ट को चेक, चेक द रिजल्ट। हम इस फाइव को इस इक्वेशन के अंदर डाल देंगे। Two x minus one is equals to fourteen minus x. X की वैल्यू हमारे पास फाइव है, two into five minus one is equals to fourteen minus five, five two ज़ा ten, ten minus one is equals to fourteen minus five is nine, ten minus one is also nine, nine is equals to nine. Left hand side is equals to right hand side. तो इसका मतलब हमारी जो x की वैल्यू है वो बिल्कुल ठीक है। अब हम करेंगे अगला question. Two x by three plus one is equals to seven x by fifteen plus three. इसके अंदर भी हम ऐसे ही करेंगे, हमारे पास दो वेरिएबल वैल्यूज़ हैं और दो कांस्टेंट वैल्यूज़ हैं। हम वेरिएबल्स वैल्यू को एक साइड रख लेंगे और कांस्टेंट वैल्यूज़ को दूसरी साइड रख लेंगे। तो हम वेरिएबल वैल्यूज़ को लेफ्ट हैंड साइड ले जाते हैं, यहाँ प्लस हो रहा है, यहाँ माइनस हो जाएगा। कांस्टेंट वैल्यूज़ को हम राइट हैंड साइड ले जाते हैं, प्लस हो रहा है, यहाँ जाके ये माइनस हो जाएगा। तो two x by three minus seven x by fifteen is equals to three minus one. अब इसके अंदर हमें एलसीएम लेना पड़ेगा क्योंकि हमारा डिनोमिनेटर सेम नहीं है, हमारा एलसीएम क्या आ जाएगा फिफ्टीन। तो हम इसको अगर फाइव से प्लस मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देंगे तो हमारा यहाँ फिफ्टीन बन जाएगा। Two x into five minus seven x into one और थ्री माइनस वन के हमारे पास आया टू, फाइव टू ज़ा ten, ten x minus seven x by fifteen is equals to two. Ten में से सेवन गए three, three x by fifteen is equals to two. यहाँ पर ये डिवाइड हो रहा है तो यहाँ जाके ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। Three x is equals to two into fifteen, three x is equals to thirty. और अब हमें एक्स निकालना है तो हमारे पास एक्स क्या आ जाएगा, थर्टी डिवाइडेड बाय थ्री, यहाँ पर ये मल्टीप्लाई हो रहा था तो यहाँ पर जाके ये डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पर आ गया हमारे पास थ्री के टेबल में थर्टी जाता है तो थ्री टेन ज़ा थर्टी, एक्स की वैल्यू हमारे पास आ गई टेन। ठीक है, अब हमें चेक करना है रिजल्ट कि हमारा जो आंसर है वो ठीक है या नहीं है। चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन में x की वैल्यू डाल देंगे। Two x by three plus one is equals to seven x by fifteen plus three. X की वैल्यू हमारे पास है ten, two into ten by three plus one is equals to seven into ten by fifteen plus three. Twenty by three plus one is equals to seventy by fifteen plus three. ये फाइव के टेबल में जाते हैं दोनों, तो हम इनको सिंप्लीफाई कर लेंगे। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव वन ज़ा फाइव, टू कैरी ऑन आ गया, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। तो हमारे पास रिजल्ट आ गया twenty by three plus one is equals to fourteen by three plus three. अब हमें क्या करना होगा, इसका एलसीएम लेना होगा। तो हमारे पास एलसीएम आ जाएगा थ्री। अब हम इसका एलसीएम लेंगे। हमने ले लिया एलसीएम थ्री, तो twenty plus three is equals to fourteen plus three था यहाँ पे, इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर लेंगे और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास डिनोमिनेटर में three. Twenty plus three is twenty three by three और fourteen plus three three is a nine by three. तो twenty three by three is equals to fourteen plus nine is twenty three by three. हमारा L H S is equals to R H S हो गया, left hand side right hand side के इक्वल हो गई। तो इसका मतलब हमारा जो ये एक्स निकला है ये बिल्कुल ठीक है। तो बच्चों ये था हमारी एक्सरसाइज 2.3।